तो मैं इस वक्त कैटिन रूप सिंग स्टेडियम में हूँ और मेरे साथ है अनन्त प्रोहिजी जो की फॉर्मर प्लेयर भी है और लॉजिस्टिक सपोर्ट के साथ भी लाइजनिंग सपोर्ट के साथ इंफैक जुड़े रहे हैं टीम इंडिया के और मैं उनसे पूछूँगा क्योंकि सचिन तेंडूल कर ने डबल हंड़े बनाया था और हिस्ट्री क्रिएट हुई थी यहां पर वो यहां पर मौजूद थे तो मैं प्रोहिजी से पूछूँगा कि उनकी क्या याद है सर्क्या याद है आपकी डबल हंड़े इस ग्राउन पर बना था आप कहा थे हमेशा साथ रहेगी क्योंकि वह एक हिस्ट्री थी कि पहला डबल सेंचुरी वंडे के अंदर हुआ था और कुछ महौल की अगर आप पूछेंगे तो जैसा चलता है सौ जब सचिन के सौ हुए थे तब तक तो जैसा चलता है वैसी था सारा लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ दोने को जा रहे है ऐसा लग रहा है और दीरे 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 मैच आगे बड़ा फिर उसके बाद उसी बीच दोनी के बैटिंग करने के लिए आये और वह भी शुरू हो गए उनके वी बैट पर बहुत अच्छा बॉल आ रहा था और काफी तेज खेल रहे थे तो यहां रहे थे कि एक्राउड में थोड़ा सा घुस्ता था क्राउड की सब सचीन के दोसों देखना चाहरे थे और सब को यह लग रहा था कि इनके वज़े से दोनी की वज़े से उसके दोसों नहीं होंगे लेकिन वह उनकी अंदर प्लानिंग थी जैसा बाद में जब वो लोग आये और पाजी स्ट्राइक से थोड़ा दूर रहेंगे तो बोले इसलिए मैं एक समय के बाद यह हुआ कि हम लोग स्ट्राइक उसी को देना चाहरा था मैं और पाजी के जो बैट पर बॉल आ रही थी और बाद में ये भी हुआ कि बोले उसी ने बोला कि पाजी अगर 6-7 बॉल से ने उटना जब कपिल पाजी 175 मारे थे तो जो मैनेजर था उन्होंने का था कोई अपनी सीट से नहीं लेगा ऐसा कुछ यहां भी था सेम यहां पर जब 161 75 के बीच थे पाजी तो फिर यही मेरे जो लेफ्ट एंड साइड में बालकनी इसी में इंडिया टीम थी और सभी लोग बिल्कुल जो अंदर बैठे थे वो टीवी पर ही देख रहे थे जो बालकन क्योंकि छोटी है तो वहां 6-7 प्लेयर ही थे लेकिन जो पीछे चेयर पर खड़े हो गए थे वो चेयर पर ही खड़े थे मैं पीछे था बिल्कुल तो मुझे मैच भी नहीं दिख रहा था और ना मैं टीवी पर देख पा रहा था पर मुझे भी इंस्ट्रक्शन थे कि वहीं खड़े रहोगे तो दोसों होने के बाद मैंने बहार आके क्लैप किया मैं भी वहीं खड़ा था तो किसी को भी अलावड ही नहीं था कि वह अपनी जगा से हिले अच्छा मैन ऑफ दमैच जब टेंडूलकर को मिला था तो मैन ऑफ दमैच का जो चेक मिलता है उसका क्या हुआ था जी जी वह चेक मैं भी लेना चाहरा था इंपक्ट क्योंकि एक एज़े सोविनियर में रखना चाहरा था कि साइन करा के सचिन जी के लेकिन वह दिनेश कार्तिक ने जित करके और भी जा रहे थे रखना तो दिनेश कार्तिक ने वह लिया था और उस पर पाजी इसे बड़े बड़े ऑटोग्राफ लेके वह अपने साथ लेकर गया थी और जहां तक सेलिब्रेशन का आपने कहा कि यहां कोई ऐसा क्योंकि ड्रेसिंग रूम छोटा ड्रेसिंग रूम है तो य यहां से निकले होंगे तो यहां पर क्या सिनेरियो था वो तो फिर बस निकलना मुश्किली था और जैसा सभी को मालूम है कि पाजी का एक नंबर सीटी रहता है जब भी जितना क्रिकेट खेलें वह एक नंबर सीट उनका होता है तो सब को वेव करते हुए गए और यहां से होटल कोई जादा दूर नहीं था होटल तक तो बहुती बुरा हाल था बहुत क्राउट सड़कों पर था और इंजॉयमेंट था मेंली सब लोग इंजॉय कर रहे थे कि एक गॉलियर के नाम से एक हिस्ट्री लिखी गई है तो आज भी अगर कहीं जाते हैं हम और बोलते हैं वर्ड कप का भी मैच खेला गया था 1996 वर्ड कप का इंडिया वसेज वेस्ट इंडिस उसकी क्या याद है क्योंकि उसमें भी सचिन पाजी ने जबरदस इनिंग है उसमें भी सचिन काफी अच्छा खेल रहे थे मुझे यहां तक याद है 77 वगरा के आसपा अनफॉर्चुन मेरे को याद नहीं है लेकिन हाँ उस समय कपिल पाजी थे तीम के साथ और सब लोगों ने बहुत जीतने के बाद वह भी उशा किरेंड में ठहरी थी टीम और काफी वहाई जाए नाराज मतलब उनका फोकस सभी लोग जानते कि उनका फोकस 100% ही रहता है वो उसमें मतलब अ था उस दिन उनको ऐसा लग रहते हैं उनका रियक्शन इतना ज्यादा लाओर तो कभी रहता ही नहीं है पर हाँ उनको बुरा तो लगाता कि वह रन आउट हुए थे अच्छी को बुरा लगा था क्राउड बिल्कुल बुरी तरीके से दम स्टांट था कि यह क्या हो गया अच्छा मैं डबल अन्ड वाले पर आता हूं क्योंकि आप इतने अच्छी बाते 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 याद है आपको पैड में लगा था वाजी और बाद में अभी एम्पायर ने भी उसमें बताया कि बहुत क्लोज कॉल था लेकिन क्राउड इतनी ज्यादा थी शोर इतना प्रेस कोई था बैट्समें के तो वह एम्पायरी था तो हो सकता है लगा होगा और उनका क्या सुचना है लेकिन इस बारे में मेरे को कोई अच्छा अब यहां पर क्या मैचेस होते हैं मतलब इस ग्राउंड में अभी बोर ट्रोफी के मैच होते हैं जूनियर्स के जो भी व प्रोहिज जी को जुन्होंने तमाम यादें बताई सचिन टेंडूल करके उस एतिहासिक पारी की जब उन्होंने कैप्टेन रूप सिंग स्टेडियों में डबल हंड़िड स्कोर किया था